Module 201, case of anorexia nervosa. So now we will discuss the case of anorexia nervosa. उससे आपको हेल्प मिलेगी इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने में कि जब एक क्लिनिकली एक क्लाइंट आपके पास आता है तो वो किस तरह के फीचर्स आपके पास लाएगा और किस किस्म के सिम्टम्स जो हैं वो आपको रिफ्लेक्ट करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एक केस है फीमेल पेशेंट का, ठीक है, जो हॉस्पिटल के अंदर एडमिटेड थी and she has a severe problem of thinness और उसका जो बॉडी परसेप्शन था uh, वो डिस्टर्ब था और उसको ये फियर था कि वो जो है वेट गेन कर सकती है। ठीक है, उसके जो सिम्टम्स थे वो at the age of ten year जो थे वो स्टार्ट हुए थे और वो कंटिन्यू थे फ्रॉम the past six months और जो वो फूड इनटेक कर रही थी वो कंटिन्यूसली डिक्रीज़ होता जा रहा था, यानी जो फूड इनटेक था वो उसका कम से कम होता जा रहा था और उसके साथ साथ उसके जो रिचुअलिस्टिक बिहेवियर्स थे वो भी ऑब्जर्व किए जा रहे थे। She was also being observed as an unhappy, irritable and withdrawn from social contact. So अगर आप ये देखो तो जो उसका मूड था वो भी अनहैप्पी था, इरिटेबल भी था और सर्टन टाइम वो जो सोशल कॉन्टैक्ट थे वो भी वो नहीं कर पा रही थी। इसी तरह उसके अंदर जो चीज़ हमें नहीं मिली वो क्या नहीं मिली कि बुलिमा नहीं मिला उसके अंदर, सेल्फ इंड्यूस्ड वॉमिटिंग नहीं मिली, पर्जिंग नहीं मिली और ये चीज़ें हमें उसमें नहीं मिली, लेकिन उसके अंदर एक्सेसिव जो एक्सरसाइज थी उसकी हिस्ट्री हमें मिल रही है। तो अगर आप अभी इसके सिम्टम्स देखो तो आपको ये क्लियर कट चीज़ पता चल रही है कि जो उसका ईटिंग बिहेवियर है वो रिस्ट्रिक्टेड है, उसमें पर्जिंग नहीं है, यानी वो वॉमिट आउट नहीं कर रही। उसका जो मूड है, जैसा हमने बात की थी कि इन लोगों में सर्टेन टाइम जो डिप्रेसिव फीचर्स हैं वो आना शुरू हो जाते हैं, तो वो अनहैप्पी, इरिटेबिलिटी और सोशल कांटेक्ट जो है वो उसका कम हो रहा है। तो अगर आप यहाँ तक ही देखो तो आपको बहुत हद तक आइडिया हो जाएगा कि इस बच्ची के अंदर जो पर्जिंग टाइप है वो एब्सेंट है। ठीक है, देन उसने फोर्टीन के जी फाइव मंथ के अंदर जो है वो रिड्यूस किया था और जो उसका वेट था वो फिफ्टी के जी से thirty six point six K G के ऊपर ड्रॉप हो गया था। एमेनोरिया का प्रॉब्लम कहाँ पे आया उसका, जब वो फोर्टी टू के जी के ऊपर पहुँच गई थी। ठीक है, तो बेसिकली अगर आप ये देखो तो जैसा हमने ये पढ़ा था कि इनके आमतौर पे जो हार्मोनल प्रॉब्लम्स होते हैं वो भी एनोरेक्सिया की वजह से डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, तो वो भी हम एमेनोरिया का प्रॉब्लम इस बच्ची में देख रहे हैं। तो बेसिकली इसका अगर हम डायग्नोसिस देखें तो ये restricting type of anorexia nervosa के साथ हम इसे डायग्नोज कर सकते हैं, ठीक है। और फर्दर अगर आप इसकी फ़िज़िकल सिम्टम्स देखो जो उसके अंदर आ रही थी, डिहाइड्रेशन थी, ड्राई स्किन थी, उसके जो हेयर थे उनकी क्वालिटी जो है वो पुअर हो रही थी, ब्रूजेस आपको उसके आर्म्स और लेग्स के ऊपर नज़र आ रहे थे, हार्ट का जो साउंड था वो उसका स्लो हुआ हुआ था, लेकिन जो उसका एब्डोमिनल एग्जामिनेशन था वो नॉर्मल था, ठीक है, यानी उसको कॉन्स्टिपेशन की या ब्लॉटिंग की प्रॉब्लम नहीं नज़र आ रही थी, ठीक है। माल न्यूट्रिशन की वजह से क्या हो रहा था कि जो उसके साइन थे, वाइटल साइंस थे, वो इंस्टेबल थे और जो उसका जो किडनी का फंक्शन का टेस्ट था वो भी कुछ एबनॉर्मल एलिवेशंस जो थी वो दिखा रही थी, ठीक है। इसके साथ साथ जो रिफ्यूज़ल था फूड का उसकी वजह से बेसिकली उसको हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया था और जब उसको एडमिट कराया गया था तो ज़ाहिरी बात है जो मैल न्यूट्रिशन होती है तो फिर उसको ओवरकम करने के लिए हॉस्पिटल्स में प्रॉपर जो न्यूट्रिशंस को डेवलप करने के लिए न्यूट्रिशंस उनको इंडक्ट की जाती हैं थ्रू मेडिसिन्स, ठीक है। तो इस किस्म का जब आपके पास कोई केस आए तो आपने उसमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि उसमें पर्जिंग की हिस्ट्री है या नहीं है, या सिर्फ जो है रिस्ट्रिक्टिंग फूड की जो हिस्ट्री है वही एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। तो इस तरह जो है आप उसको अंडरस्टैंड कर सकते हो केस को, और इस तरह का जो केस है वो आमतौर पर एनोरेक्सिया नर्वोसा को रिफ्लेक्ट जो है वो करता है, क्योंकि अगर आप देखो तो जो उसकी एक्सेसिव एक्सरसाइज थी वो किससे रिलेट कर रही थी, उसके फूड के साथ, ठीक है। तो डेफिनेटली हम ओसीडी की तरफ नहीं जाएंगे क्योंकि जो उसका कंपल्सिव एक्ट है that is related with the food intake. फिर इसी तरह जो उसका अनहैप्पीनेस, इरिटेबिलिटी और जो उसका सोशल लैक ऑफ सोशलाइजेशन आ रही है that also relate with the less food intake, ठीक है। तो इसकी with the less food intake की वजह से उसको ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो इसलिए हम इसमें भी डिप्रेशन की तरफ नहीं जाएंगे। तो ये जो है ये एसोसिएटेड फीचर्स कंसिडर किए जाएंगे एनोरेक्सिया नर्वोसा के। Thank you.